अस्सी हजार शिक्षकों से खिलवाड़, स्कूल शिक्षा की गलती जीएडी ने चार साल बाद पकड़ी। सन 2006 में नियुक्त हुए अध्यापक शिक्षक सन 2018 में नियमानुसार 12 वर्ष की सेवा पूरी करने के बाद समयमान वेतनमान के अधिकारी। मध्य प्रदेश में गलती करना और फिर उसे ना सुधारना परंपरा सी बन गई है और स्कूल शिक्षा विभाग मंत्रालय में तो गलती को स्वीकार ना करना शायद प्रतिष्ठा का विषय होता है। सन 2018 में अस्सी हजार शिक्षकों के समयमान वेतनमान के लिए प्रस्ताव बनना था। स्कूल शिक्षा के विद्वान अधिकारियों क्रमोन्नति का प्रस्ताव बनाकर भेज दिया। जीएडी ने चार साल बाद गलती पकड़ी, लेकिन अब स्कूल शिक्षा विभाग अपनी गलती मानने को तैयार नहीं है। सन 2006 में नियुक्त हुए अध्यापक शिक्षक सन 2018 में नियमानुसार 12 वर्ष की सेवा पूरी करने के बाद समयमान वेतनमान के अधिकारी हो गए। लोक शिक्षण संचालनालय को इसका प्रस्ताव बनाकर भेजना था, परंतु डीपीआई के विद्वान अधिकारियों ने समयमान के स्थान पर क्रमोन्नति का प्रस्ताव बनाकर सामान्य प्रशासन विभाग को भेज दिया। 2018 में भेजा गया प्रस्ताव सामान्य प्रशासन विभाग के कर्मठ अधिकारियों ने सन 2022 में देखा। तब उन्होंने बताया कि इस प्रस्ताव को स्वीकार नहीं किया जा सकता क्योंकि यह तो क्रमोन्नति का प्रस्ताव है और 2006 में नियुक्त हुए अध्यापकों के लिए समयमान का प्रस्ताव भेजा जाना चाहिए था। जीएडी ने गलती बताकर फाइल वापस लोक शिक्षण संचालनालय को लौटा दी, परंतु लोक शिक्षण संचालनालय पिछले 11 महीने से अपनी गलती सुधारने को तैयार नहीं है क्योंकि गलती सुधारने के लिए गलती मानना पड़ता है और लोक शिक्षण संचालनालय में गलती मानने की परंपरा नहीं है। इस बात के लिए तो कई बार हाईकोर्ट भी डांट लगा चुका है। विधानसभा में विधायक मेवाराम जाटव ने जब शिक्षकों को क्रमोन्नति देने के प्रस्ताव की जानकारी मांगी तो स्कूल शिक्षा राज्य मंत्री इंद्र सिंह परमार ने लिखित जवाब में कहा कि मैं प्रस्ताव विचाराधीन है। अब देखते हैं लोक शिक्षण संचालनालय विधानसभा चुनाव 2023 के पहले क्या फैसला लेता है। गलती मानता है या अस्सी हजार शिक्षकों को सरकार के खिलाफ लामबंद कर देगा। इस प्रकार की अपडेट जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज पहले सब्सक्राइब कर ले और पास में जो बेल आइकन है उसे ऑल पर सेट कर दे। धन्यवाद।